फ्रेंड्स कल है कबड़ी मास्टर डुबाई 2018 का डे 4 कल हमें दो ब्लॉक बास्टर मैचेस देखने को मिलेंगे आज मैं उसी के प्रेडिक्शन के बारे में बात करने वाला हूँ तो आपको क्या करना है बस सुरूस लेकरन तक इस वीडियो को देखते रहना है फ्रेंड्स पहले मैं आपको कुछ बाते बता दू कि जैसा मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ कि आप लागा कर वीणर बताई जैसे आज दो मैचेस हैं तो लिखिए हैस्टग एरान वर्सेस कोरिया और अपना बताईए लिखिए हैस्टग इंडिया पाकिस्टान और अपना वीणर बताहिए और अगर आपका दौने प्रेडिक्शन सही हो जाता है तो मैं अगली वीडियो में आपका नाम लूगा आपका कॉमेन डिखाऊंगा तो बात कर लेटे हैं ।े दे टू के विनर्स के बारे में दे बारे में पहले Ace मैंदे कहा देखा चुका हुँ इनिरस को अभवात का सबक्री कि अब yanlış मुझे ठीन पेक्साइन के बारे में सबका प्रेडिक्शन सही था पर उपर जो तीन का नाम था मैंने उनको ही लिया है तो यहां पर आपका नाम नहीं आया तो यह जल जली कॉमेंट कि कोडिया और इरान उसके बाद मैंने को मिलेगा और इरान के बीच तो पिछले बार जब कोडिया और इरान के बीच वाथ पहला दिन जो पहला ही दीन मैंज था वो दूसरा मैंज था नौबैसे हुआ था पर इस बार हमें आठ बज़े से देखने को मिलेगा यह तो मुझे इस बार लगता है जो टीम जीते हूँ इरान बहुत अच्छी टीम लगड़ी है मुझे फजल अबुचर मिराज मक्सूदलू के ना होने के बावजूर तो मैं 55% इरान को देना चाहता हूँ पड़ा मैच होने वाला है दोनों देशों के लिए डियारे मैच बहुत अच्चा मै एकल भी है तो यार मुझे रखता है यहाँ से इंडिया जीतने वाली है और यहाँ से माच्धिक 2019 और पाकिस्थान को देना चाहिए पाकिस्थान अगर वैसे खेले जैसा उन्हेंशने दिन 10 मिनट में खेला था तो साइड वो कुछ कर पाई 400 मिनट वैसे खेले तो उनके बाद अनुभावी प्लेयर्स है पर देखना है पाकिस्तान ही एक ऐसी टीम है जिन्नों ने इंडिया को हराया है कोडिया के साथ साथ कोडिया ने पीज़े साल वर्ल्ड कप में रहा था और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए बेल लाइकन को बजाईए टाइकम जैसे अगली कवर दीवाली वीडियो बना उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आजाए और आपको कुछ नहीं करना बस अगली वीडियो के लिए वेट करना